Sunday में अगर हम लोग अच्छे से अपने घर की क्लीनिंग कर दें तो बाकी का पूरा हफ्ता हमें इन चीज़ों की बिल्कुल भी टेंशन नहीं रहती है और घर भी हमारा एकदम से डस्ट फ्री रहता है। मेरी नई वीडियो की अपडेट्स के लिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में बेल आइकन को भी ऑन कर लें, जिससे कि मेरी किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। और आज मैं संडे क्लीनिंग के साथ साथ आपको टाइमिंग और ऐसे छोटे छोटे से टिप्स बताऊंगी, जो कि अगर आप लोग फॉलो करते हैं तो आपको क्लीनिंग में ज़्यादा वक्त भी नहीं लगेगा और आपका घर भी एकदम से नीट एंड क्लीन रहेगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं। Hey everyone, welcome back. I hope आप लोग सभी बेहतर होंगे, खुशहाल होंगे और मज़े में होंगे। तो सबसे पहली टिप है कि संडे में आपको जो भी क्लीनिंग करनी है, आपको अपने घर के जिस एरियाज़ की क्लीनिंग करनी है, सबसे पहले आप उसको एक लिस्ट में लिख लें, यानी कि एक लिस्ट बना लें, जिससे कि आपको ये नहीं लगेगा कि मुझे ये काम करना था या ये फिर मेरा रह गया। जितने भी आपको संडे वाले दिन अपने घर के एरिया कवर करने हैं, उसी के अकॉर्डिंग आप अपने आप को टाइम दे सकती हैं। तो सबसे पहले ना मैंने अपनी एक लिस्ट बना ली थी और उस पर क्लीनिंग के मुझे जो एरियाज़ अपने घर के कवर करने थे वो मैंने सारे ही लिख लिए थे। नेक्स्ट स्टेप है कि क्लीनिंग करने में आप ये देखें कि आपका वॉशिंग का काम कौन सा है, तो सबसे पहले आप उसी काम को करने की कोशिश करें। जैसे कि मुझे आज एसी के फ़िल्टर्स को भी क्लीन करना था, मतलब उनको वॉश करना था, और जितने भी मेरे फेक फ्लावर्स थे उनको भी क्लीन करना था। तो सारी चीज़ें ही मैंने सबसे पहले एसी के फ़िल्टर निकाल लिए और जितने भी आ, मेरे जहाँ पे डेकोर थे फेक फ्लावर सारे मैंने उठा लिए और उनको वॉश करने के लिए ले गई मैं वॉशरूम में। तो सबसे पहले यहाँ पे जो भी मेरे डेकोर आइटम्स हैं तो मैं सबसे पहले ही उनको वॉश कर लूँगी। तो आपके पास भी जितने भी सिरेमिक के डेकोर आइटम्स हैं या जो जो भी आपकी जो कैंडल होल्डर्स होती हैं, जो आपके पास लैंप हैं, तो इन्हें ना आपको भिगोने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी बिल्कुल भी। बस एक एक बार आपको पानी में डिप करना है और डिप करने के बाद आप अच्छे से हाथ से थोड़ा सा रब कर दें और उसके बाद साफ़ पानी से धो के आप उनको निकाल लें। तो बस इसी तरह से मेरे जितने भी डेकोर आइटम्स थे तो मैं ना हाथ से एक बार उनको रब करती गई थी और रब करने के बाद मैंने साफ़ पानी से वॉश करके उनको निकाल लिए। उसी के बाद जितने भी मेरे फेक फ्लावर्स थे तो मैंने उन सभी को भिगो दिया था, जिससे कि वो अच्छे से भीग जाएं और उतनी देर में मैं अपनी दूसरी क्लीनिंग कर लूँ। इसी के साथ ही नेक्स्ट था कि मुझे एसी के जो फ़िल्टर्स थे उनको भी क्लीन करना था। तो एसी के फ़िल्टर्स के लिए ना आप लोग कोई भी टब ले सकती हैं, टब में आप उन्हें वॉश कर सकती हैं। इससे ये होगा कि एसी के फ़िल्टर से जो गंदगी निकलेगी उसके बाद आपका फ़र्श गंदा नहीं होगा और फिर आपको अपने फ़र्श पे ज़्यादा एफर्ट्स नहीं लगाने पड़ेंगे। नेक्स्ट स्टेप है, उसके बाद आपने जो भी एरिया मतलब आपने क्लीन करना है, उसको झाड़ना है, अच्छे से उसकी क्लीनिंग करनी है, तो वो सारे आप ले लें। तो जैसे कि मुझे एसी की क्लीनिंग करनी थी तो सबसे पहले मैंने जो ब्रशल वाला brush था उसको उसको लिया और उससे मैंने अपनी एसी को अच्छे से क्लीन कर लिया। उसके बाद एक मैंने माइक्रोफाइबर क्लॉथ में थोड़ा सा कॉलिन लिया। कॉलिन के बाद एसी को भी अच्छे से मैंने अंदर से, ऊपर से, हर जगह से उसको क्लीन कर दिया, क्योंकि ना ये चीज़ें भी अंदर से भी गंदी हो जाती हैं। तो इस वजह से मैंने इसको अंदर से भी क्लीन कर दिया, प्लस बाहर से भी अच्छे से क्लीन कर दिया। और कोशिश करें कि जब भी आप ऊपर एरिया पे यानी कि कोई हाइट वाली एरिया में आप खड़े होके क्लीनिंग कर रही हैं तो वहाँ आप दो से तीन कपड़े अलग-अलग रखें, जिससे कि ना आपको बार-बार उतरना चढ़ना ना पड़े और बार-बार आपको कपड़े को वॉश करने के लिए ना जाना पड़े। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन कपड़े अपने पास रखे थे और इसी को क्लीन करने के बाद जो ऊपर की विंडो थी तो मैंने उसको भी क्लीन कर लिया। प्लस मैंने ना अपनी जो फेंस की क्लीनिंग थी वो भी मैंने लिख रखी थी, क्योंकि ये वो एरिया थे जो मुझे ना सीढ़ी पे चढ़ के अच्छे से क्लीन करना था। तो ये हाइट वाले एरिया मेरे काफ़ी दिन से पेंडिंग चल रहे थे और मैं कर नहीं पा रही थी, तो इसलिए मैंने ना आज ज़्यादातर अपनी क्लीनिंग में वो एरिया लिखे थे जो हाइट वाले थे और मुझे सीढ़ी पे चढ़ के करने थे। तो मैंने सारे ही उन एरियाज़ को सबसे पहले अपना टू do list में लिख लिया था और कोशिश की ज़्यादा से ज़्यादा कि उन सारे एरिया को क्लीन करने की। तो आप लोग देख ही सकते हैं कि फ़ैन मेरा कितने अच्छे से क्लीन हो गया और ये कपड़े पे कितनी सारी गंदगी आ गई। इसी के साथ ही अंदर वाले फ़ैन को भी मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया था। ना मेरे घर में दो फ़ैन हैं, एक बाहर और एक अंदर वाले रूम में है। तो दोनों फ़ैन को मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया और उसके बाद फिर जो दीवारें होती हैं तो दीवारों पे भी मैंने माइक्रोफाइबर जो duster होता है उसको लेके अच्छे से दीवारों पे फेर दिया था, मतलब लगा दिया था, जिससे कि ना जो भी जाले वगैरह हो जाते हैं और डस्ट वगैरह हल्की फुल्की दीवारों पे लग जाती है तो वो बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाए। और ये जो duster होता है ना वो इतना अच्छा होता है, मतलब आप इसको किसी भी शेप में मोड़ सकते हैं, किसी भी शेप में आप इसको ला सकते हैं। आप इसकी हाइट छोटी भी कर सकते हैं, बड़ी भी कर सकते हैं। तो क्लीनिंग के लिए ना मुझे ये duster बहुत अच्छे लगते हैं। इतनी सारी क्लीनिंग के बाद मैं काफ़ी हद तक थक चुकी थी। उसके बाद मैं फिर पानी लेकर आई और दो ग्लास यहाँ बैठ के मैंने पानी पिया और पाँच मिनट लगभग मैंने बैठ के रेस्ट किया। उसके बाद फिर से फटाफट मैं लग गई अपने कामों में, क्योंकि हमें थकना नहीं है। जो भी अपने काम करे हैं वो लिमिटेड टाइम के अंदर ही हमें अपने कामों को करके फिनिश करना है। नेक्स्ट है कि मैंने ना यहाँ पे अपने थोड़े जो हिडन एरियाज थे उनको भी लिखा था, जैसे कि बेड के पीछे हुआ झाड़ू लगानी, फ्रिज के पीछे का एरिया हुआ। ये एरिया ऐसे होते हैं जो कि हम लोग डेली क्लीनिंग में इंक्लूड इनको नहीं कर पाते हैं।
तो इसलिए आज मैंने इस एरिया को कवर किया था। तो संडे में अगर आप लोग क्लीनिंग करते हैं तो ख़ास करके आप उन एरियाज़ को कवर कर सकते हैं जो आपके हिडन रहते हैं। तो यहाँ पे ना देख ही सकते हैं आप लोग कि कितनी सारी गंदगी निकली है और झाड़ू में ना मतलब जो दीवार पे जाले वगैरह लग जाते हैं, फ्रिज के पीछे जो जाले लग जाते हैं वो कितने सारे। तो यहाँ पे मैंने फ्रिज के पीछे की भी क्लीनिंग कर दी और साथ में जो दीवार वगैरह थी, फर्श था, उसकी भी अच्छे से क्लीनिंग कर दी। और जब भी आप ऐसा करें तो फ्रिज को ऑफ़ कर दें, उसका प्लग वगैरह निकाल दें और उसके बाद फिर से मैंने फ्रिज को उसी जगह पर रख दिया। जो भी फेक फ्लावर्स थे वो वॉश करने के बाद मैंने पंखे के नीचे ही रख दिए थे, जिससे कि वो सारे सूख जाएं, क्योंकि बाहर ना मंकी वगैरह आते हैं तो मुझे अपनी कोई भी चीज़ बाहर रखने में थोड़ा डर लगता है, इसलिए मैं बाहर कोई भी चीज़ नहीं लगाती। तो यहाँ तक ना मेरी जो भी क्लीनिंग थी, फ़र्श वगैरह जो वॉश करना, एसी फ़िल्टर है, फेक फ्लावर्स हैं, सारी चीज़ें मैंने वॉश कर दी थी। और उसके बाद ना मैं फटाफट से एक एक करके चीज़ जो जहाँ की थी वो लगाती गई। सबसे पहले मैंने एसी के फ़िल्टर थे उनको लगा दिया। फिर यहाँ पे मैं जो ये लटकन लगाती हूँ ना तो इसको भी मैंने यहाँ पे लगा दिया था। और उसके बाद फिर मैंने ना यहाँ पे अपने जो कर्टन थे उनकी स्टिचिंग की, क्योंकि कर्टन मुझे आज बदलने थे यानी कि चेंज करने थे। और ये नए कर्टन ना इनकी हाइट थोड़ी ज़्यादा थी जहाँ मुझे लगाने थे, तो उसके अकॉर्डिंग ना मैंने कर्टन को नीचे से फोल्ड करके एज इट इज़ से सिलाई कर दी। तो अगर आपके भी कर्टन इस तरह से बड़े हैं तो आप उनको ऐसे ही फोल्ड करके सिलाई कर सकते हैं, उनको कट ना करें। बाई चांस कोई भी आप एरिया बदलते हैं तो बस सिलाई खोलनी है और उस एरिया में आपको डाल देना है। तो मैंने ना कर्टन को कट नहीं किया था नीचे से, बस फोल्ड करके उन पे सिलाई कर दी और सिलाई करने के बाद मैंने यहाँ पे अपनी विंडो पे ये कर्टन लगा लिए। कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइएगा ज़रूर कि ये कर्टन यहाँ पे कैसे लग रहे हैं। मुझे तो काफ़ी अच्छे लगे थे। थोड़ा मतलब दीवार का जो पेंट है वो डार्क कलर का है और जो कर्टन थे वो लाइट कलर के, तो काफ़ी ही अच्छे लग रहे थे। उसके बाद जो रूम के कर्टन थे तो मुझे उन्हें भी चेंज करना था, तो फटाफट से मैंने इनको भी चेंज कर लिया। तो यहाँ पे मैंने ना नेट के कर्टन लगाए हैं, क्योंकि रूम में इतना मतलब ज़रूरी नहीं होता है कि हैवी कर्टन लगाना, तो रूम के लिए मैंने यहाँ पे नेट के कर्टन लगाए। तो आपके पास जो भी है आप उस तरह से अपनी चीज़ों को चेंज कर सकते हैं, जैसे कि बेडशीट वगैरह हैं, कर्टन वगैरह हैं, क्योंकि टाइम टू टाइम हमें इन चीज़ों को भी चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है। इन चीज़ों पे भी काफ़ी सारी डस्ट इकट्ठी हो जाती है। उसके बाद फिर जो भी फेक फ्लावर्स वगैरह थे मैंने वो फटाफट से उन्हीं की जगह पर रखती चली गई। तो जो जो फेक फ्लावर्स मैंने जहाँ से लिए थे उन्हें उन्हीं की जगह पर सूखने के बाद फटाफट से रखती चली गई थी। तो आप इस तरह से अगर क्लीनिंग करते हैं तो किसी भी एक एरिया को, आप अपने बेडरूम को, लिविंग रूम को, किचन को या जो भी आपका एरिया है आप उसको अपने नीड के अकॉर्डिंग टाइम दे सकते हैं। जैसे कि मैं अपने हर एक रूम को, हर एक जगह को पंद्रह पंद्रह मिनट देती गई थी। तो मैंने यहाँ पे रूम को पंद्रह मिनट दिया था और बाहर के रूम को पंद्रह मिनट दिया था, जिसमें कि सारी चीज़ों को मैंने वॉश करा, प्लस जो भी डस्टिंग मुझे करनी थी वो करी, दीवारों की झाड़ू वगैरह जो लगानी थी वो भी लगा ली। साथ में जो डेकोर आइटम्स थे वो सारी चीज़ों के बाद मैं उन्हीं की जगह पर रखती गई। उसके बाद सबसे लास्ट में यहाँ पे मैंने चेंज कर दी थी बेडशीट, फर्निशिंग क्लीन कर दी थी, मतलब फर्नीचर को भी क्लीन कर दिया था और उसके साथ ही यहाँ पे मैंने बेडशीट को भी क्लीन कर दिया। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम लोग शूट नहीं कर पाते हैं और काम में लगे लगे ना बराबर से करते चले जाते हैं, तो नहीं रह पाता है याद कि हाँ हमें ये भी शूट करना था। जब ना हम लोग अपने घर में छोटे छोटे से जो चेंजेस होते हैं, जैसे कि बेडशीट वगैरह चेंज कर दी, कर्टन चेंज कर दिए, पिलो कवर हैं, cushion cover हैं, ये सारी चीज़ें जब हम चेंज कर देते हैं तो हमारा घर एक बहुत ही अच्छा सा लुक देने लगता है और हमें बहुत ही अच्छा लगता भी है, प्लस घर भी हमारा एकदम से डस्ट फ्री हो जाता है। तो सारी चीज़ें ही मैंने क्लीन करनी थी, दीवारें वगैरह भी क्लीन कर दी थी, बेडशीट चेंज कर दी, तो इतना अच्छा लग रहा था घर, मतलब एकदम लाइट लाइट फील हो रहा था बहुत ज़्यादा। अगर आपके पास भी मेरे जैसे डेकोर आइटम महंगे वाले नहीं हैं तो आप भी इस तरह से यानी कि लाइव प्लांट से अपने एरिया को डेकोर कर सकती हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने थोड़ा सा चेंज किया, ये जो स्टूल है वुडन का वो मैं अंदर रखती थी चेयर्स के पास, बट मैंने अब इसको वहाँ से उठा के फ्रिज के कॉर्नर पे रख दिया और ऊपर मैट लगा दी। मैट के साथ ही अपना एक छोटा सा लाइव प्लांट रख दिया जूट बास्केट में। एरिया बहुत ज़्यादा अच्छा लगने लगा था फ्रिज के कॉर्नर का। तो बस इस तरह से आप लोग छोटे छोटे टिप्स को अपनाकर क्लीनिंग अपनी संडे की कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो भी अपने काम को मेंशन किया था सारी चीज़ें ही मैंने अपनी कर ली थी। सारे काम हम लोग कर लेते हैं ना तो एक बहुत ही अंदर से अच्छी सी खुशी होती है। तो बताइएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में कि आप लोगों को मेरी ये वीडियो और टिप्स छोटे छोटे कैसे लगे। अगर आज आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी ऑन कर लें। मिलती हूँ इसी तरह से नेक्स्ट वीडियो में।